वीडियो में हम LC circuit का जे एडवांस का एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे हमें कैपेसिटर दे रखा है सी कैपेसिटेंस का एक इंडक्टर दे रखा है, यहाँ पे एल वैल्यू का जिसका सेल्फ इंडक्टेंस एल है, और जो दो मैग्नेटिक फील्ड गिवन है हमें, पहली मैग्नेटिक फील्ड जो है वो बी से रिप्रेजेंट करी है जो कि कांस्टेंट है और इनटू द प्लेन है, और दूसरी मैग्नेटिक फील्ड टाइम वेरिंग है बीटा टी से जो रेड से शो कर रखी है। तो क्वेश्चन ये है, सबसे पहले तो हमें ये बताना है कि आ, कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा, कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा इन दोनों मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, और जो टोटल एरिया है इस सेक्शन का वो हमें ए दे रखा है। ये जो हमारा एरिया बन रहा है circuit का जिसके थ्रू मैग्नेटिक पास हो रही है उसका एरिया है ए। तो ये हमारा क्वेश्चन है। तो शुरू करते हैं भाई, है ना। तो इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए, ईएमएफ निकालने के लिए, मैक्सिमम ईएमएफ निकालने के लिए हमें सबसे पहले फॉर्मूला पढ़ना पड़ेगा ईएमएफ का, जो कि होता है E is equal to Faraday law के according D phi by D T. यहाँ तक क्लियर है। अब फाई क्या होता है? फाई होता है बी ए। फाई क्या होता है? बी ए। तो बी टोटल मान लेते हैं, B total into A. B total मतलब टोटल मैग्नेटिक फील्ड। तो अब मुझे अब डिफ्रेंसिएशन किसका करना है? बी टोटल का, क्योंकि ए तो डिफ्रेंसिएशन से बाहर आ जाएगा। क्लियर है। तो अब जो मेरे पास वैल्यू बचेगी वो बचेगी ए बाहर आ गया, तो डिफ्रेंसिएशन होगा किसका? बी टोटल का। किसका होगा? बी टोटल। क्लियर है। अब बी टोटल है क्या हमारे पास? दो मैग्नेटिक फील्ड है, अभी मैंने ऊपर दिखाया रेड से और ब्लू से, रेड से ऑरेंजिश कलर जो है ये। तो बी है पहला जो मैग्नेटिक फील्ड है हमारी बी टोटल, उसमें है एक तो बी और दूसरा कौन सा है? बीटा टी। ठीक है। तो ये तो कांस्टेंट है, इसका डिफ्रेंसिएशन कितना आ जाएगा भाई? अगर मैं इसका डिफ्रेंसिएशन करूँ तो इसका डिफ्रेंसिएशन तो कितना आएगा? अगर मैं यहाँ D B T by D T निकाल लूँ टाइम के साथ, पे differentiating magnetic field with respect to time, तो ये तो ज़ीरो आ जाएगा, और इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो टी गायब हो जाएगा, तो बेसिक डिफ्रेंसिएशन है तो बीटा आ गया। तो मतलब बी जो मेरे पास पूरी वैल्यू आई A D Y by D T B T की, वो कितनी आई? ए बीटा। कितनी आई? ए बीटा। यहाँ तक क्लियर है। तो मतलब जो ई एम एफ होगा वो कितना होगा? ए बीटा इंट्रोड्यूस हुआ, क्योंकि ई क्या होता है? D phi by D T, अभी हमने निकाला था, और D phi by D T की वैल्यू कितनी आई? A D by D T B T, और इसका डिफ्रेंसिएशन कितना है हमारे पास? बीटा, अभी ऊपर करा मैंने। तो मेरे पास जो ई एम एफ इंड्यूस होगा टोटल टोटल कितना इंड्यूस होगा? ए बीटा। कितना इंड्यूस होगा? ए बीटा। यहाँ तक क्लियर है। तो ये तो हो गया पहला पार्ट कि भाई ए बीटा हमारे पास इंड्यूस होने वाला है। क्लियर है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा कि we can calculate total EMF by using Faraday's law, which in, which says that the total EMF is rate of change of magnetic flux.